इधर भोपाल की सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने जयस आदिवासी युवा शक्ति को आदिवासियों के लिए घातक संगठन बताया है। भोपाल में गुरुवार को पत्रकारों से चर्चा करते हुए प्रज्ञा ठाकुर ने कहा है कि कांग्रेस ने विघटन का काम किया है, जयस आदिवासियों और वनवासियों के लिए हितकारी नहीं है। अगर उसके अंदर देखा जाए तो जयस घातक संगठन है। जिस प्रकार से कांग्रेस उसका साथ लेती रही है, कांग्रेस को जब ये लोग की ये अब ओपन हो रहा है, जब जयस के लोगों को समझ आ गया तो उन्होंने अपना फैसला ले लिया होगा। कांग्रेस के लिए राम थे ही नहीं, कांग्रेस की नज़र में तो राम थे ही नहीं, उन्होंने तो राम को काल्पनिक बता दिया था। अब कांग्रेस को राहुल में राम दिखने लगे हैं। मैं कहती हूँ हर व्यक्ति में राम है। अगर राहुल भारत में रह रहे हैं तो राहुल में भी राम है, राम उनके अंदर समा है, ये पहचान जाए वे कांग्रेस के लिए अच्छा होगा। मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती द्वारा चलाए जा रहे शराबबंदी के अभियान को लेकर साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने कहा है कि मैं शराबबंदी के लिए उमा दीदी की बात समर्थन करती हूँ। मेरे पार्टी की नेता है, पूर्व में मुख्यमंत्री रही है, वो समाज के हित में अच्छा सोच रही है, शराबबंदी होनी चाहिए।
बिल्कुल, मैं शराबबंदी के लिए उमा दीदी की बात का और शराबबंदी का पूर्ण समर्थन करती हूँ।
आप शामिल भी होंगे उनके मूवमेंट में लगातार उन्होंने सबको आह्वान किया।
बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, पार्टी की नेता है हमारी, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, पूर्व सांसद हैं, केंद्रीय मंत्री रही हैं, वो इतना अच्छा।